दोस्तों आपके वाशिंग मेसीन में भी इस तरह के प्रॉब्लेम आ रहा है वाशिंग मेसीन फिल राई धगडग करके और आवाज हो रहा है तेजी-तेजी से तो इस प्रॉब्लेम को हम बहुत आसानी से सॉल्ब कर सकते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगी कि क्या करना चाहि यह जब ऐसा प्रॉब्लेम हो तो हमारा वाशिंग मसीन है गोद्रेज कंपनी का 6.2 kg टॉप लोड यह ड्रम है और इस साइड में हमको डिटर्जेंट कॉमपर्टमेंट दीख रहा है एक जब हम कप्रेद होते हैं तो इसके अंदर डिटर्जेंट डालते हैं और इधर फिल इसको साफ करने के बाद हम फिर से इसको दोबाड़ा लगा सकते हैं और अभी मैं आपको दिखाती हूँ यहां से हम स्वीच को ओन कर देंगे और टैप को खोल देंगे और पावर बटन को ओन कर देंगे और स्टार्ट करेंगे इसके पहले हम कप्रे और डिटर्जेंट डाल चुके हैं तो अमारा वाशिंग मसीन ओन हो गया और पानी लेने लगा अब यह वाशिंग मसीन स्पीन मोड में आ गया है तो जब स्पीन मोड में आता है और इस तरह से आवाज होता है धगढ़क करके और हिलता है तो मैं दिखाती हूँ आपको किस तरह का होता है तो देखी अभी तो स्मूतली चल रहा है चलते चलते फिर इस तरह का होने लगता है तो देखिए इस तरह का जब प्रॉब्लेम आता है तो इसके मतलब आपके वाशिंग मसीन प्लेन सर्फेस में नहीं है जहां पर आप वाशिंग मसीन को रखे हैं वहां का सर्फेस प्लेन नहीं है और सबसे पहले तो आप कोभर खोल दीजिए तुरंट वाशिंग मसीन का और कपड़े को आप पहले थोड़ा सा इस तरह के से उपर नीचे कर लीजिए जब आप कपड़े को उपर नीचे करेंगे तो हो सकता है और कौभर को लगा दीजिए हो सकता है इससे आपका प्रॉब्लेम सॉल्व हो जाए अगर फिर भी आपका प्रॉब्लेम सॉल्व नहीं होता है तो देखिए जब इसका कौभर लगाएंगे तो तुरंत यह आटोमेट करता है तो हमें समझना चाहिए कि हमारा वाशिंग मसीन प्लेन सर्फेस में रखा नहीं है वहां का फ्लोर उपर नीचे है तो हमें क्या करना है वाशिंग मसीन के जो लेग होता है उसको घुमा घुमा के इस तरह से एड़ेस्ट कर लेना है हमारे वाशिंग मसीन में यह ऑफ् फिर से आपको ये प्रॉब्लेम नहीं होगा ये आप अगर इसके लेग को सहीं कर देंगे देखिए अभी हमारा कपड़े धूल गया है और बहुत अच्छा एक आवाज के साथ ये वाशिंग मसीन में पूरा हो गया हम ओफ कर दिये पावर बटन से वाशिंग मसीन को और देखिए हमारा कपड़ा बहुत अच्छी तरह से साफ हो गया है दोस्तों मेरे चैनल में तीन वीडियो और है वाशिंग मसीन का जो लाइव डेमो दिखाया गया है और लाइव रिव्यू भी है सब कुछ है आप देखिएगा उसमें बहुत सारा प्यार मिल रहा है आप लोगों को थैंक यू